सबसे पहले आपको उस विशेष पूजा के बारे में बताती हूँ जो आपको आज रात shri krishna के जन्म के वक्त करनी है, यानी आज रात ठीक 12 बजे। पहले आप पूजा की सामग्री नोट कर लीजिए। एक एक आइटम आराम आराम से बताऊंगी, क्योंकि अगर रात की पूजा गलत हो गई तो सब बेकार समझिएगा। पूजा की सामग्री नोट कीजिए पहले। देखिए, सबसे पहले shri krishna को पान, shri krishna की तस्वीर या मूर्ति, इसके बाद आपको चाहिए गणपति जी की छोटी मूर्ति या फोटो। इसके साथ साथ अंबिका जी की भी मूर्ति का आप कहीं पे मतलब अपने घर में हो तो ज़रूर यूज़ करें। आपको सिंहासन चाहिए, पंच पल्लव यानी कि बड़, गुलर, पीपल, आम और पाकर के पत्ते। इसके साथ साथ पंचामृत चाहिए हमें, तुलसी दल चाहिए, केले के पत्ते चाहिए, दीपक चाहिए, बड़े दीपक के लिए तेल चाहिए, बंधनवार चाहिए, अर्घ्य पात्र चाहिए, इत्र की शीशी चाहिए, धूप बाती चाहिए और हमें चाहिए कपूर, केसर, चंदन। इसके साथ साथ चावल, अबीर भी चाहिए, गुलाल, अभ्रक, हल्दी और आभूषण। साथ साथ आपको रुई चाहिए, रौली, सिंदूर, सुपारी, मौली और पान के पत्ते। पूजा की सामग्री इकट्ठा कर लीजिएगा, लेकिन आप पूजा का सही तरीका भी जानिए। रात ठीक 12 बजे shri krishna को दूध, दही, शुद्ध जल से अभिषेक करें। माखन, मिश्री, पंजीरी और खीरा ककड़ी का भोग लगाएं। फिर shri krishna की आरती उतारें। 16 उपचारों से भगवान shri krishna का पूजन करें। पूजन में माँ देवकी, वासुदेव जी, बलदेव, नंद, यशोदा जी, देवकी और लक्ष्मी आदि देवी देवताओं का नाम जपें। भगवान shri krishna पर फूल चढ़ाएं और फिर खुशी मनाएं, क्योंकि भगवान का अवतार आ चुका है।